राजधाने शिम्ला में बारिश से हुए नुकसान की भरपाई करने के लिए नगर निगम को वित समिदा एवं यूजना समीती ने 6,85 लाख रुपे के एस्टिमिट को मन्जूरी प्रिदान कर दी वीरवार को महापौर सुरिंदर चौहान की अध्रक्षता में निगम की पहली FCPC की बैठक हुई इसमें शहर में बरसा से हुए नुकसान को लेकर विस्तार से चर्चा की गई इस्टिमिट के लिए अप्रूबल के लिए बेज़ा अप्रूबल के लिए अप्रूब किया जी FCPC की बैठक हुए और इसको हम भूब ले जाएंगे जी अंकल मिर साथ हम लोग Chief Secretary साब थे हमारे साथ और Urban Development के सेक्र्टी थे थे हुआ नगर निगम के अधिकारी और इड़ोडी के अधिकारी सभी अधिकारी लोग थे हम लगभग 6 जगा गे हैं चीफ सेक्टी साब ने हमारे फ्लावडेल कलोनी जहान लगभग 20-25 पीड़ भी गिरे हैं, रोड भी बंध है और वहाँ पर गाड़िया भी दबी पड़ी हैं काफी दिनों से उसके लिए लोगों की बहुत रुकर्स्ट आ रही थे उसको पीड़ू को हटानी का कारे भी शु जिसने जिसको देख उनने इसको ठीक कराने के नर्दीश की दिये इसके बाद हमलेंड गिये हैं हमलेंड के पास बिल्डिन हमने खाली की यूडी की डिपार्टमेंट की बिल्डिन खाली है उसके सब जहां पेड़ डेंजरस पेड़ थे हमान को निकालने के लिए भी सदके बेलकुल बैड़ गी है और इसके लावा अंदर जर्लिक रोज भी हैं वहां पर भी बहुत नुक्सान हुआ है इस सारा जाइजा लेने के लिए हमने आगे भी फंड्स की भी मांग की है कि आपको नगर निगम को अभी फंड्स की बहुत दिरकार है और जैसे जैसे सदक होगा काम है बहुत बड़े पैमाने के इसके फाइनेंस इन्वल्व है और हमको इसके लिए जल्द से जल्द राशी भी जाली की जाए ब्यूरो रिपोर्ट सिटी चैनल शिम्ला